अगर आप 43 इंचेस का android tv लेने की सोच रहे हैं तो आपके पास दो ऑप्शन है। पहला कि आप किसी शॉप पर जाकर शॉपकीपर की मर्जी से कोई भी android tv परचेज कर सकते हैं, या फिर कोई फेक रिव्यू देखकर आप कोई टीवी कंसीडर कर सकते हैं। और सेकंड ऑप्शन आपके पास ये है कि आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं और जो TVs हमने सिलेक्ट किए हैं आपके लिए, आप उन्हें देखने के बाद अपना डिसीजन ले सकते हैं। 43 इंचेस के टोटल तीन android TVs हमने सिलेक्ट किए हैं, जिससे कि आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो और आप एक बेटर डिसीजन ले पाएँ। और अगर आप 43 इंचेस के अलावा कोई दूसरा साइज़ consider करना चाहते हैं तो इन पर हम पर्टिकुलर वीडियोस बना चुके हैं। लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वो वीडियोस देख सकते हैं। एंड गाइस, हमारी टीम ने जितने भी TVs आपको सजेस्ट किए हैं वो सारे ही android TVs रहे हैं। इसका रीज़न अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो smart tv में android tv के सभी फीचर्स नहीं होते हैं, जबकि एक android tv में smart tv के सभी फीचर्स होते हैं। That's why we also recommend the Android smart TVs. चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए शुरू करते हैं लास्ट से। पहले हम थर्ड नंबर का android tv देखेंगे, जो कि आता है kodak की तरफ से। इसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं, बेजल लेस डिज़ाइन है, काफ़ी थिन बेजल्स इसमें यूज़ की गई है। चलिए डिज़ाइन देख लिया है, फीचर्स की बात करते हैं। ये सभी TVs 4K में आएंगे। 43 इंचेस के android TVs आपको फुल एच डी रेजोल्यूशन में भी मिल जाएंगे, बट मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आपको 4K के साथ जाना चाहिए और इसी वजह से हमने तीनों ही android TVs 4K ही सेलेक्ट किए हैं। Because guys we also recommend the best products, क्योंकि अगर आप 4K में कोई मूवी वगैरह देखते हैं तो पिक्सल्स काफ़ी अच्छे रहेंगे और आपकी जो व्यूइंग क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी हो ही जाएगी। इसी के साथ ही आता है 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वैसे एक नॉर्मल सी रिफ्रेश रेट है, बहुत ज़्यादा बेस्ट मैं इसे नहीं कहूँगा, बट मोस्टली TVs में यही यूज़ की जाती है। आईपीएस पैनल इसमें यूज़ किया गया है। आईपीएस पैनल में कलर्स काफ़ी अच्छे से दिख जाते हैं as compare to VA panel और टीएन पैनल। VA panel की भी अपनी कुछ अच्छी चीज़ें हैं, टीएन पैनल की अपनी कुछ अच्छी चीज़ें हैं, बट ओवरऑल अगर मैं बताऊं तो IPS panel is more best. चलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं, अदरवाइज़ आप काफ़ी कंफ्यूज हो जाएंगे। इसी के साथ यहाँ पर रैम थोड़ी सी अच्छी दी गई है, यहाँ पर टू जी बी रैम मिल जाती है और एट जी बी की स्टोरेज मिल जाती है। नॉर्मली android TVs में वन जी बी रैम होती है, बट यहाँ पर टू जी बी रैम दी गई है और ये एंड्रॉइड 9.0 पर रन करेगा। स्टीरियो स्पीकर्स इसमें रहेंगे, यानी कि दो स्पीकर्स इसमें लगाए गए हैं जिनका टोटल आउटपुट रहेगा 24 watts, which is sufficient. Ports की अगर बात करें तो 3 HDMI and 2 USB ports इसमें लगाए गए हैं। वैसे हम सिर्फ HDMI and USB ports he cover करेंगे और इसके अलावा जो अदर कॉमन पोर्ट्स हैं जैसे कि antenna, AV port, network port, ये तीनों ही TVs में इंक्लूड रहेंगे। हम सिर्फ HDMI and USB के बारे में आपको बता देते हैं। और इन तीनों ही android TVs के जो रिमोट हैं उनमें अलग से सोशल मीडिया बटन्स भी दिए गए हैं और आप इन तीनों ही android TVs को अपनी वॉइस से भी कंट्रोल कर सकते हैं। गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट रहेगा। और एक जो अक्सर लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि क्रोमकास्ट, तो तीनों ही android TVs में आप क्रोम कास्ट भी कर सकते हैं, मतलब कि आप अपने मोबाइल को अपने टीवी से कनेक्ट कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि अभी तक हमने कवर नहीं की वो है इसकी प्राइस। इसकी प्राइस रहेगी approx twenty five thousand rupees. Normal सी प्राइस है वैसे, हाँ प्राइसेस फ्लक्चुएट होती रहती है, कम या ज़्यादा हो जाती है। तो आप जब भी वीडियो देख रहे हो तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो अमेजोन के बेस्ट सेलर्स हैं उनके लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ से इनकी प्राइस भी चेक कर सकते हैं और ईजिली परचेज भी कर सकते हैं, जिससे कि आप एक ओरिजिनल टीवी परचेज कर पाएंगे। और हाँ, कुछ फेक वेबसाइट्स भी होती हैं तो ज़रा उनसे बचकर रहिएगा। डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। एंड प्रोज एंड कॉन्स हम कवर नहीं करते हैं क्योंकि इसकी ज़रूरत मुझे नहीं लगती, हम वैसे ही आपको सारे ही फीचर्स बता रहे हैं। अब नेक्स्ट android tv आता है mi की तरफ से। ये भी एक काफ़ी अच्छा android tv है। इसका बेजललेस डिज़ाइन है, काफ़ी थिन बेजल्स इसमें यूज़ किए गए हैं। बायर्स के बीच में ये काफ़ी पॉपुलर android tv है। इसकी प्राइस है अप्रोक्स ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़। बाकी आप चेक कर लीजिएगा। वैसे अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो mi का जो टीवी है वहाँ पर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का कूपन भी अवेलेबल था अमेजोन पर, तो आप देख लीजिएगा। अगर आप रिसेंटली ये वीडियो देख रहे हैं तो शायद वो कूपन अवेलेबल हो, अदरवाइज और भी ऑफर्स वगैरह आते रहते हैं तो मैनुअली चेक कर लीजिएगा। फीचर्स की अगर बात करें तो 4K android TV है with H D R support. H D R होने की वजह से पिक्चर क्वालिटी थोड़ी सी और अच्छी हो जाती है। सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, ट्वेंटी वाट्स के स्पीकर्स लगाए गए हैं और इसके स्पीकर्स में आपको डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है, plus D T S H D audio processing का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी वजह से जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। इसमें भी I P S panel use किया गया है। एंड्रॉइड 9.0 पर ये रन करेगा। One G B RAM and eight G B storage. RAM यहाँ पर थोड़ी सी कम है। और इसमें जो वाईफाई इनबिल्ट है उसमें डुअल बैंड सपोर्ट है, मतलब कि आप इसे टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पर भी यूज़ कर सकते हैं और फाइव गीगाहर्ट्ज़ पर भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ mi के जो android TVs हैं उनमें एक और अच्छी चीज़ मिलती है कि इनमें विविड पिक्चर इंजन का भी सपोर्ट दिया जाता है। विविड पिक्चर इंजन होने की वजह से भी डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, पिक्चर की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है। और एक एक्स्ट्रा फीचर की भी अगर बात करूँ तो यूनिवर्सल सर्च का भी सपोर्ट है, जिससे कि आप कोई भी मूवी, टीवी शोज़ एक ही बार में सर्च कर सकते हैं। पोर्ट्स की अगर बात करें तो वही three H D M I and two U S B ports दिए गए हैं। बट एक थोड़ा सा एडवांटेज और यहाँ पर है कि यहाँ पर एक थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी लगाया गया है, जिसमें कि आप अपने ईयरफोन या हेडफोन कनेक्ट कर सकते हैं। वैसे इसकी ज़रूरत आपको शायद ही पड़े। सो गाइस 43 इंचेस के अंदर ये दोनों ही android TVs काफ़ी अच्छे हैं, अंडर बजट है, आप इन्हें कंसीडर कर सकते हैं। बट जो नेक्स्ट टीवी आने वाला है जिसे कि हमने नंबर वन पर रखा है और जो कि हकदार था नंबर वन होने का, वो शायद आपके बजट से थोड़ा सा बाहर जा सकता है। अब नेक्स्ट android tv आता है सोनी की तरफ से, और आप सोनी नाम सुन के ही समझ चुके होंगे कि इसकी प्राइस अब कितनी आने वाली है। इसकी प्राइस है अप्रोक्स फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। अब इसकी प्राइस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ यानी कि पिछले जो टीवी मैंने आपको बताया उससे लगभग डबल है। तो ऐसा इस टीवी में क्या है कि इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा है, चलिए आपको बताता हूँ। ये भी 4K TV है, सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ये आता है। ट्वेंटी वाट्स के दो स्पीकर्स इसमें लगे हैं और ये जो स्पीकर्स हैं ये बेस रिफ्लेक्स स्पीकर्स हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट मिलता है और साथ ही ए आई साउंड भी ऐड किया गया है, तो साउंड क्वालिटी तो आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है।
और सिर्फ साउंड क्वालिटी ही नहीं, इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और इसमें ट्री ल्यूमिनस डिस्प्ले यूज़ की गई है, जिससे कि आप नेचुरल कलर्स का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ट्री ल्यूमिनस डिस्प्ले काफ़ी बेस्ट होती है और जैसा कि आपने सोनी के मोबाइल वगैरह देखे होंगे या मॉनिटर्स यूज़ किए होंगे तो वो डिस्प्ले क्वालिटी के मामले में सोनी बहुत आगे है। तो डिस्प्ले क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी दोनों ही इसमें बहुत ही अच्छी मिलने वाली है। और जो मेन रीज़न है इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा होने का, वो है इसकी डिस्प्ले क्वालिटी। और सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें भी फाइव गीगा हर्ट्ज़ का वाईफाई इनबिल्ट किया गया है। आप इसे वॉइस से भी कंट्रोल कर सकते हैं, आप इसे एलेक्सा के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं और इसके अलावा गूगल असिस्टेंट का भी सपोर्ट रहेगा। सो गाइस, ओवरऑल इसकी प्राइस ज़्यादा है बट ये काफ़ी अच्छा android tv है, आप इसे ज़रूर consider करिए। अगर आपका बजट इतना है तो फिर आपको सोनी के इस android tv के साथ जाना चाहिए। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं, लिविंग एक्सपीरियंस आपका काफ़ी अच्छा रहेगा इसके साथ, तो आप इसे consider कर सकते हैं। अदरवाइज इससे पहले जो मैंने आपको दो android TVs बताए हैं आप उन्हें भी consider कर सकते हैं, because choice is yours. So guys, overall हमने तीनों ही android TVs के बारे में आपको बता दिया। फिर भी आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ऐसी ही और भी यूजफुल वीडियोस के लिए। चलिए अब आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।